चिड़िया रहती थी अपनी बेटी टुनटुनी और बेटा टुन्नू के साथ। टूनी चिड़िया बेटा और बेटी में बहुत फ़र्क करती थी। अपने बेटे के लिए नए नए कपड़े और खिलौने लाती थी और जब पुराने हो जाते थे तो उन्हें टुनटुनी को दे देती थी। पटाखों का त्यौहार दिवाली था। टुन्नू चिड़ा अपनी माँ से कहता है,
माँ, मैं अपने दोस्तों के साथ पटाखे जलाने जा रहा हूँ। शाम हो जाएगी, मेरी चिंता मत करना।
टूनी उसे भेज देती है पटाखे जलाने के लिए। अपने भाई को जाता देख टुनटुनी अपने माँ से कहती है,
माँ, मैं भी अपनी सहेलियों के साथ पटाखे जलाने चली जाऊं।
टूनी चिड़िया उसे डांटते हुए कहती है,
तू बेटी है, बेटियां घर से बाहर नहीं जाया करती हैं पटाखे जलाने के लिए। चल घर का काम कर, सारा काम वैसे ही पड़ा है। माँ, तुम दिन भर घर का मुझसे सारा काम करवाती हो और भैया दिन भर घूमता रहता है, उसे कुछ नहीं कहती हो, बस मेरे पीछे हाथ धो के पड़ी रहती हो। ठहर जा, बहुत जुबान चल रही है तेरी।
ऐसा कहकर टूनी चिड़िया टुनटुनी को मारने लगती है। धीरे धीरे शाम हो जाती है, लेकिन टुन्नू का कोई अता पता नहीं चलता है। टूनी को उसकी चिंता होने लगती है।
शाम हो गई, न जाने कमबख्त कहाँ रह गया, अभी तक आया नहीं।
टूनी चिड़िया टुन्नू को ढूंढने के लिए जाती है। जैसे ही घोंसले से बाहर निकलती है, देखती है काला कौवा उसके बेटे को लेकर आ रहा है।
अरे कालू भाई, तुम्हें टुन्नू कहाँ मिला?
शराब पीकर नदी में गिरा था, इसको देखा तो उठा लाया, लो संभालो अपने बेटे को।
क्यों रे, तू तो अपने दोस्तों के साथ पटाखे जलाने गया था, तूने शराब कैसे पी ली?
माँ, तुम अपने उपदेश ना अपने पास तक ही रखो, तुम कौन होती हो मुझे बोलने वाली? आज दिवाली है, मेरे सारे दोस्त पी रहे थे तो मैंने भी पी ली। ज़्यादा भाषण मत दो, मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो।
तब टूनी अपनी बेटी टुनटुनी को खाना लाने को कहती है। टुनटुनी खाना लाकर दे देती है।
माँ, भैया शराब पीकर आया है, तुम उसे डांटने की बजाय खाना खिला रही हो। अरे तू कौन होती है इसे बोलने वाली? आज इसके दोस्तों ने जबरदस्ती पिला दी तो क्या हुआ? मेरा बेटा ऐसा नहीं है। सुबह इसका जब नशा टूटेगा तो ये मुझसे जरूर माफी मांगेगा।
तभी वहाँ पर सुंदरी कौवी आती है दिवाली की मिठाई लेकर उन्हें खिलाने के लिए। सुंदरी और टूनी आपस में बातें करती हैं। टुनटुनी सुंदरी के लिए खाने को लाती है।
ये लो आंटी दही भल्ले, मैंने अपने हाथों से बनाए हैं।
सुंदरी दही भल्ले खाती है और टुनटुनी की तारीफ करती है।
कुछ भी कहो टूनी, तुम्हारी बेटी और बेटा में बहुत फर्क है। तुम्हारी बेटी टुनटुनी बहुत ही ज़्यादा संस्कारी है और तुम्हारा बेटा एक नंबर का आवारा है। जरा उस पर ध्यान दो। हाँ हाँ सुंदरी बहन, तुम ठीक कह रही हो, आज से मैं उस पर ध्यान दूंगी।
सुंदरी कौवी वहाँ से चली जाती है। ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं। एक दिन गुस्से में कई पक्षी उसके घर आ जाते हैं।
अरे चलो रे चलो, सारा सामान घर से बाहर फेंको। बेटा टुन्नू, तुम्हें उधार लेने का बहुत शौक था ना, चलो अब घर खाली करो।
ये सब क्या है? आप लोग कौन हैं? ऐसे कैसे आप लोग हमारे घर का सारा सामान फेंक देंगे?
तुम्हारे बेटे टुन्नू ने ये घर मुझे बेच दिया है, अब ये घर मेरा है। चलो जल्दी से घर खाली करो, इस घर के बदले मुझे पैसे चाहिए मेरे।
मैंने आपको हमेशा मना किया, आप इसे इतनी छूट मत दो, इसे इतना मत बिगाड़ो, लेकिन आपने मेरी एक बात ना सुनी। आज देख लिया ना आपने, इसने घर बेच दिया।
तब टुनटुनी फ़ोन पर सबसे बड़े वकील से बात करती है।
आप लोग बिना किसी नोटिस के हमें घर से नहीं निकाल सकते हैं।
तू सिखाएगी कानून हमें, बड़ी आई कानून सिखाने वाली। तेरे भाई ने ही बेचा है ये घर मुझे।
इतने में कड़कनाथ सेठ टुनटुनी को मारने लगता है और उसे बहुत पीटता है। तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है।
रुक जाओ, तुम लोग दिन दहाड़े गुंडागर्दी करते हो, रुको अभी तुमको बताता हूँ मैं।
पुलिस को देखकर कड़कनाथ सेठ की हवा टाइट हो जाती है और पुलिस उन्हें गिरफ्तार करके ले जाती है।
मेरी बच्ची, मैं तो तुझसे नजरें भी नहीं मिला सकती हूँ। जिस लड़की के पैदा होने पर मैं शर्म महसूस कर रही थी, आज उसी बेटी ने मेरा सर झुकने से बचा लिया। और जिस बेटे पर इतना अभिमान करती थी, आज वही मेरी इज्जत नीलाम करने पर तुला है। मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर दे।
माँ, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई। मैंने जुए के लालच में सारे पैसे बर्बाद कर दिए।
इतना कहकर टुन्नू रोने लगता है और टूनी चिड़िया को समझ आ चुका था, संतान चाहे बेटा हो या बेटी, दोनों एक समान होते हैं। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें बेटा और बेटी में कभी फ़र्क नहीं करना चाहिए, दोनों को एक समान प्यार देना चाहिए। अगर हमारी स्टोरी पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर।